हाई फ्रेंड्स आज मैं एक बबसीर एवं पैरों की नसों में होने वाले सूजन को दूर करने के लिए उपियो किया जाने वाले कैपसूल का रिव्यू करने जा रहा हूं वीनो सूफ कैपसूल ब्रांड नेम से यह मार्केट में उपलब्ध होता है आपसर्ज बायोटेक लिमिटेड के द्वारा इसका प्रोडक्शन किया जाता है कीमत के अगर बात करें तो 10 कैपसूल का एक स्ट्रिप मार्केट में 159 रुपीज का उपलब्ध होता है फ्रेंड अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें बैल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आ जाएं और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिशना करें अगर आपने इस प्रोड़क्ट को इस्तेमाल किया है तो आपके क्या-क्या एक्स्पिरेंसे से रहे हैं कमेंट सेक्षन पर लिख कर मुझे जरूर बताएं आएए फ्रेंड्स वीडियो सुरू करते हैं सबसे पहले देखते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में तो फ्रेंड्स इसमें केलसिय सिलेट 500 میली ग्राम की मात्रा में उपलब होता है अब देखते हैं फ्रेंड्स इस प्रोड़क्ट से जूड़े कुछ अन्य बैकल्पिक ब्रांड के बारे में जोबी लेट 500 mg कैपसूल जिसे अजनता फार्मल लिमिटेट के दवारा बनाया जाता है, डोबी रॉल कैपसूल जिसे लुपीन लिमिटेट के दवारा बनाया जाता है, और एफ़लो 500 mg कैपसूल जिसे विनसम लेबरेटरी प्राइवेट लिमिटेट के दवारा बनाया जाता हैं आपको एफेक्ट सेम मिलेगा क्योंकि इनके अंदर का दो साल्ट या मॉलिकूल होता है वह सेम होता है अब देखते हैं फ्रेंड्स इस मेडिसिन के कुछ प्रमुक इस्तिमाल के बारे में तो मैंने आपको पहले ही बताया है कि बवसीर या पाइल्स हीमोराइड्स के केस म में इस मेडिसिन को इस्तिमाल किया जाता है वेरिकोस वेंस के लिए भी इस मेडिसिन को इस्तिमाल करते हैं अब इसके कुछ कामन साइड इफेक्ट की बात करते हैं तो इसकिन में रैसेस का होना फीवर का होना नौजिया और वोमिटिंग इत्यादी का होना इसके कुछ काम साइड इफेक्ट की रूप में देखे गए हैं अब देखते हैं कि फ्रेंड्स इस मेडिसिन को इस्तमाल कैसे करना चाहिए तो फ्रेंड्स इस मेडिसिन को डाक्टर की एडवाइस को फालो करते हुए यूज करना चाहिए डाक्टर के द्वारा सेट किया गया रेजिमेन यान को medicine को भोजन के साथ या भोजन की बीना भी ले सकते हैं परंदू आपको medicine को एक निश्चित समय पर लेना चाहिए किसी भी प्रकार के gastric upset से बचने के लिए बहतर होगा कि आप भोजन करने के पसचाथ ही medicine का सेवन करें अब देखते हैं friends यह medicine काम कैसे करती है तो friends यह जो capsule यह जो composition होता है यह छोटी छोटी रक्त वाहिकाओं के दिवारों पर काम करता है तथा उनकी जो fragility होते है यानि जो उनके भंगुरता होती है और उनका जो leakage होनी की छमता होती है उसको कम करता है यह blood के गाड़ेपन को कम करके रक्त प्रवाह में सुधार करता है अब देखते हैं friends इस medicine से जुड़ी कुछ आन्य बातों के बारे में तो friends इस capsule का इस्तिमाल बवसीर और पैरों की नसों में जो सूजन होती है यानि जो वेरिकोस वेंस होती है उसके इलाज के लिए इस medicine का इस्तिमाल किया जाता है आपको डाक्टर के द्वारा सुझाए गए रेजिमेंड, डोज, डूरेशन, कंसार ही medicine का इस्तिमाल करना चाहिए अगर आप गरवती हैं या प्रेगनेंसी की प्लानिंग कर रही हैं या इस्तान पान करा रही हैं तो आपको अपने डाक्टर से इस बारे में उचित परमर्स करना चाहिए उसके पस्चाथ ही medicine का सेवन करना चाहिए अगर medicine को लेने के पस्चाथ किसी प्रकार के allergic reactions होते हैं जैसे तो चपर शकत्ते आना, फीवर का आना, जी मिचलाना, उल्टी आना, आखों से या नाख से पानी आना इन प्रकार के लक्षण अगर आप देखते हैं तो आपको अपने डाक्टर से उचित परमर्स करना चाहिए डाक्टर को बिना सजेस्ट किये या डाक्टर से बिना बताए अचानक से आपको medicine को लेना बंद नहीं करना चाहिए इसके दूस परिणाम आपको देखने को मिल सकते हैं अगर medicine का कोई dose आप भूल गए हैं तो जितना जल्दी हो सके आपको उसकी dose को ले लेना चाहिए परन्तु अगर next dose का समय हो गया हो तो medicine को double नहीं करना चाहिए इसको अपने normal schedule पर लेना चाहिए double medicine या medicine की अधिक खुरांक आपको नुकसान पहुचा सकती है medicine से जुड़े कुछ safety features के अगर मैं बात करूं तो medicine को लेने के साथ साथ आपको alcohol का सेवन उसके आगे या पीछे नहीं करना चाहिए क्योंकि यह आपके लिए नुकसान दायक हो सकता है गर्भवस्ता और इस्तरपान की बात मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि आपको बिना डाक्टर के परामर्स के medicine का सेवन नहीं करना चाहिए kidney और liver rock से जुड़ी किसी समस्या का अगर आप सामना कर रहे हैं बहतर होगा कि अपने डाक्टर से उचित परामर्स करें उसके पस्चात ही medicine का सेवन करें तो फ्रेंड्स यह था एक चोटा से रिविव मेडिसिन की उपर दवाउं से समंदित यह सारा विबरन केवल आपके जानकारी के लिए मैंने आपको बताया है किसी भी दवा का सेवन करने से पहले आपको अपने डाक्टर की परामर्स बस लेना चाहिए सिर्फ वीडियो के अधार पर medicine का सेवन करना आपके लिए हानिकार रखो सकता है इस वीडियो में फ्रेंड्स बस इतना ही किसी अन्य अच्छे interesting topic के साथ आप से फिर मुलकात करता हूँ तब तक के लिए good bye आपका दिन सुब हो जाहिंद